नमस्कार दोस्तों, D5 channel Hindi देख रहे सभी दर्शकों का मैं धर्मेंद्र संधू स्वागत करता हूं। भारत के कोने कोने में प्राचीन मंदिर विद्यमान हैं। हर मंदिर में प्राण प्रतिष्ठित प्रतिमाओं का रोमांचक इतिहास है। इतना ही नहीं, इन मंदिरों की पूजा का विधान भी कुछ विशेष है। आमतौर पर मंदिरों में भगवान Shri Vishnu हरि की प्रतिमाएं माता लक्ष्मी के संग विद्यमान हैं। वहीं देश में इकलौता सिंहाचल मंदिर ऐसा भी है जहां माता लक्ष्मी भगवान विष्णु जी के वराह अवतार और नरसिंह अवतार की प्रतिमाओं के साथ प्राण प्रतिष्ठित है। आइए आज आपको इस मंदिर के बारे में जानकारी देते हैं। कहां पर स्थित है सिंहाचल मंदिर? माता लक्ष्मी संग भगवान विष्णु जी के वराह अवतार और नरसिंह अवतार का इकलौता सिंहाचल मंदिर andhra pradesh के Vishakhapattanm से महज 16 किलोमीटर दूर सिंहाचल पर्वत पर स्थित है। सिंहाचलम मंदिर को भगवान विष्णु जी के अवतार भगवान नरसिंह का निवास स्थान माना जाता है। इस मंदिर की विशेषता यह भी है कि यहाँ पर माता लक्ष्मी संग वराह और नरसिंह अवतार संयुक्त रूप में विराजमान हैं। इस मंदिर की एक विशेषता यह भी है कि यहाँ भगवान नरसिंह की मूर्ति पर 24 घंटों ही चंदन का लेप लगा रहता है। साल में तीन दिन यह मूर्ति चंदन के लेप में लिपटी रहती है। केवल अक्षय तृतीया वाले दिन ही इस चंदन के लेप को प्रतिमा से हटाया जाता है। केवल एक दिन ही भक्त नरसिंह अवतार की असल प्रतिमा के दर्शन कर पाते हैं। कौन थे नरसिंह अवतार? देश में होली का पर्व भक्त प्रहलाद से जुड़ा हुआ है। कहा जाता है कि हिरण्यकश्यप ने अपने बेटे प्रहलाद को भगवान विष्णु की भक्ति से रोकने के लिए भरपूर यातनाएं दी। बुआ होलिका ने उसे गोद में बैठाकर जलाने की कोशिश की, लेकिन होलिका खुद जल गई, जबकि भक्त प्रहलाद की भगवान विष्णु ने खुद रक्षा की। तब अपने भक्त प्रहलाद को हिरण्यकश्यप से बचाने के लिए भगवान विष्णु जी ने नरसिंह अवतार लिया था। देश विदेश में भगवान नरसिंह के कई मंदिर हैं, लेकिन Vishakhapattanm में सिंहाचलम मंदिर को भगवान नरसिंह का घर कहा जाता है। वराह और नरसिंह अवतार का संयुक्त रूप। सिंहाचलम मंदिर को हिरण्यकश्यप के भगवान नरसिंह अवतार के हाथों मारे जाने के बाद प्रहलाद ने बनवाया था, लेकिन वह मंदिर सदियों बाद धरती में समा गया। प्रहलाद के बाद इस मंदिर को पुरुरवा नामक के राजा ने फिर से स्थापित किया था। माना जाता है कि राजा पुरुरवा एक बार अपनी पत्नी उर्वशी के साथ वायु मार्ग से भ्रमण कर रहे थे। इसी दौरान उनका विमान किसी अनजानी शक्ति से प्रभावित होकर दक्षिण के सिंहाचल क्षेत्र में जा पहुंचा। वहां पर उन्होंने भगवान नरसिंह की प्रतिमा धरती के गर्भ में देखी। उन्होंने इस प्रतिमा को निकाला और उस पर जमी धूल साफ की। इसी दौरान एक आकाशवाणी हुई कि इस प्रतिमा को साफ करने के बजाय इसे चंदन के लेप से ढककर रखा जाए। इस प्रतिमा के शरीर से साल में एक बार वैशाख माह के तीसरे दिन चंदन का यह लेप हटाया जाए, तभी वास्तविक प्रतिमा के दर्शन प्राप्त हो सकेंगे। तब से इस प्रतिमा पर चंदन का लेप किया जाता रहा है और साल में केवल एक बार ही इस प्रतिमा से लेप हटाया जाता है। इस दिन यहाँ सबसे बड़ा उत्सव मनाया जाता है। मंदिर के आसपास का अनूठा नज़ारा।
Vishakhapattanm में स्थित सिंहाचलम मंदिर विश्व के प्राचीन मंदिरों में से एक है। यह समुद्री तट से 800 फीट की ऊंचाई पर है। मंदिर तक पहुंचने वाला रास्ता अनानास और आम के फलों के पेड़ों से सजा हुआ है। रास्ते में भक्तों के आराम के लिए हजारों की संख्या में बड़े पत्थर इन पेड़ों की छाया में स्थापित हैं। मंदिर तक पहुंचने के लिए सीढ़ियां बनी हुई हैं। शनिवार और रविवार के दिन इस मंदिर में हजारों की संख्या में श्रद्धालु दर्शनों के लिए आते हैं। अप्रैल से जून तक का समय इस मंदिर में दर्शन करने के लिए सबसे बेहतरीन होता है। सुबह चार बजे से मंदिर में मंगल आरती के साथ ही दर्शन शुरू होते हैं। सुबह साढ़े ग्यारह से बारह और दोपहर ढाई से तीन बजे तक दो बार आधे आधे घंटे के लिए मंदिर में भगवान के दर्शन नहीं किए जाते। रात को नौ बजे भगवान के शयन का समय हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी Vishakhapattanm में स्थित सिंहाचलम मंदिर से जुड़ी जानकारी। ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे। जुड़े रहिए D5 channel Hindi के साथ।